ख़वातीन हज़रात, तमाशा तो वैसे ऑफिशियली एंड हो गया, लेकिन पता ये चल रहा है कि तमाशा के बाद भी तमाशे जारी हैं और घर से निकलने के बाद भी अपने अपने घरों से तमाशे चल रहे हैं। क्यों शाहरुख?
हाँ जी, तो तमाशा एपिसोड नंबर 51 के रिव्यू के लिए हम बैठ गए हैं।
हाँ, ये ये ऐसा एपिसोड है जो कि घर से कर रहे हैं और ये तमाशा घर से नहीं हो रहा, अपने अपने घरों से कंटेस्टेंट कर रहे हैं। तो जैसे ही आपका फाइनल ख़त्म हुआ ना, जिसमें आपने देखा होगा कि बहुत सारी परफॉर्मेंस हो रही थी, उसमें से एक परफॉर्मेंस एक कंटेस्टेंट की दूसरे कंटेस्टेंट को काफ़ी बुरी लग गई।
हम्म।
वो परफॉर्मेंस क्या थी? वो थी हमारे बेचारे मासूम से प्यारे से दानिश भाई, जिन्होंने नताशा वाली एक्टिंग की बाल वाल लगा के, और फिर उन्होंने जो है कुछ डायलॉग Neha के हवाले से कुछ ऐसे मार दिए और कि Neha ने फिर घर जाकर जो है स्टोरी लगाना शुरू की, जिसमें उन्होंने, मैं बताता हूँ बिल्कुल पढ़ के भी सुनाता हूँ, जिस पे उन्होंने दानिश भाई को रगड़े में लिया, जिसमें उन्होंने जो है उमर शहजाद को रगड़े में ले लिया और साथ में बेचारी ज़ैनब भी रगड़े में आ गई, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कपल बना हुआ है तो वो आ गई।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। क्या स्टोरी लगाई? हाँ बिल्कुल।
तो मैं आपके सामने वो मैं पढ़ता हूँ कि वो क्या था। तो Neha लिखती हैं, So yes, I unfollowed Umar Shahzad. Shahzad right after I went through the uncut scenes where he's asking me to make me a roti, and then in the next scene he's telling everyone how annoying I am to everyone, trying to again defame my character and to other snakes who were trying to put it uh, in motion and feed and feed lies on the screen. Guys, 24/7 मैं अपनी fake nature दिखा दिखा रहे हो तुम लोग। And to Zainab, Zainab को भी आप मुखातिब किया है, no one is interested in your boy, oh my god, he is interested in everyone and thanks for all the negativity, hate and more hate. What a tamasha grand finale on TV. It is again targeting the newcomer, choosing lies and twisting words to make it look like I was dying to be with Umar. Lol. मुझे तो ऐसा कोई बुखार नहीं हुआ, अल्लाह बचाए ऐसी बीमारी से बहन। Umar was sitting and laughing but couldn't man up and say anything. I feel so sad for you all के इंसानियत नहीं है तुम लोगों में। थैंक्स लोगों ने देख लिया।
ये तो हो गई उमर वाली बात। ये कौन से एपिसोड की बात कर रही है जिसमें उमर ने रोटी वाला सीन है?
हाँ यार, ये पता नहीं कोई अनकट इनके हवाले आया होगा।
हम्म।
आजकल आपको पता है ना कि बहुत सारे लोग जो हैं वो डीएम्स बड़े कर रहे हैं, तो ज़ाहिर सी बात है तो कंटेस्टेंट्स हैं, इनको भी डीएम्स आए होंगे।
हाँ हाँ।
हमें अनकट वर्जन भेजा जाता था तो ज़ाहिर सी बात है इनके हवाले से तो उनको ज़्यादा फैंस ने भेजा होगा, तो उमर ने जो है बिचिंग की होगी शायद।
हम्म। तो यार पुरानी बात नहीं हो गई है मतलब जब सबने एंड में सबसे सॉरी शॉरी किया हुआ है हर चीज़ हो गई तो क्यों इस
हम्म हाँ हाँ, I don't know, वो फ्लेयर अप हो गई बिल्कुल देख के।
ऐसे तो बहुत सारी बातें फिर लोगों को पता चलेंगी वो सब पढ़े करते हैं बैठे
अनकट में सिर्फ यही थोड़ी दस चीज़ें और यार, मतलब सिर्फ उमर थोड़ी दस लोगों ने आपके पीछे बातचीत की होगी, आपने दस लोगों के पीछे बातचीत की होगी, तो आपको कोई अब बोल दे कि मैं अनफॉलो कर रही हूँ या अनफॉलो कर रहा हूँ आपको, तो
Neha से बस मैं इतना कहना चाहूँगा अगर आपके पास इतना टाइम है कि आप अनकट देख रही हैं तो प्लीज़ हमारे पास भी आएँ पॉडकास्ट पे।
हाँ बिल्कुल, थोड़ा हमारे साथ भी निकाल लें, हम भी गपशप लगाते हैं।
इतना टाइम है तो थोड़ा सा यहाँ भी हम एक पॉडकास्ट करेंगे और इन चीज़ों को एड्रेस करेंगे जो उमर शहजाद वाली आप बात कर रही हैं जो दानिश भाई वाली बात है तो बिल्कुल हम आपके साथ करेंगे लोगों तक पहुँचाएंगे।
हम्म हाँ। वैसे आपस की बात है कि मुझे जब ये दानिश भाई परफॉर्म कर रहे थे और Neha की जब वो नकल उतार रहे थे या जो भी बोल रहे थे कि उमर तुम मुझसे बात कर लेना या ये कर लेना, जो भी नकल थी, तो मुझे थोड़ा सा अजीब फील हो रहा था, क्योंकि मैं यही सोचने की कोशिश कर रहा था कि यार घर में तो मुझे कोई एज सच इन दोनों की अट्रैक्शन मुझे नज़र नहीं आई किसी भी हवाले से।
हम्म।
मतलब ज़्यादातर वही ज़ैनब और उमर का सीन चलता था, फिर उमर जो अपने ग्रुप में बैठा रहता था, सबके साथ सेम रहता था।
हम्म।
मुझे कहीं भी ऐसा नहीं लगा कि वो घर में Neha से ज़्यादा क्लोज हो गया हो, इमोशनल अटैचमेंट हो। तो दानिश भाई का ये परफॉर्मेंस करना थोड़ा सा मुझे अजीब लगा, लेकिन कॉमिक सेंस में तो स्पॉट ऑन था।
हम्म। ये देखो मुझे जो लगता है ना सबकी जो भी परफॉर्मेंस नहीं वो चैनल नहीं करवाई होंगी।
हाँ। स्क्रिप्टेड थी।
ऑब्वियसली कोई ऐसे थोड़ी ना आके बस प्लानिंग हुई होगी परफॉर्मेंस रिहर्सल हुई होंगी हर चीज़ हुई होगी गाना रिकॉर्ड अली भाई वाला गाना रिकॉर्ड हुआ हर चीज़ हुई।
हम्म। क्योंकि तुम ये देखो ना, चलो वो रिकॉर्ड हुआ है, तुम ये देखो कि जो दानिश ने नताशा की एक्टिंग की उसमें उन्होंने वही चीज़ें दोहराई जो कि शो में हुई थी उस वक्त के चलो मैं खाना मंगवाया, थोड़ी सी एग्जिजरेटेड थी लेकिन 90-80% वही थी जो बात हुई थी, खाना मिला था उन्होंने फिर उमर को चूज़ किया।
हम्म। हम्म हम्म हाँ हाँ।
लेकिन Neha वाला तो मुझे कहीं सीन नज़र नहीं आया।
नहीं वही तो कह रहा हूँ ना कि नहीं आया और ऐसे तो नहीं ना कि दानिश भाई रैंडमली स्टार्ट कर देंगे ठीक है?
हम्म।
बताया एटलीस्ट चैनल भी कोई इतना तो खुला खुला नहीं ऑन एयर भी हुआ है तो ऑब्वियसली किसी वजह से हुआ है ना।
हाँ।
मतलब चैनल ने अप्रूव की है चैनल ने करवाई है चैनल ने इजाज़त दी है चैनल ने देखी है तो ये वाला चक्कर है।
हम्म।
तो अगर कोई ऐसी चीज़ होती कि दानिश भाई ने खुद से की होती तो वो अलग रीज़न होता।
हम्म।
लेकिन अगर एक प्लेटफॉर्म पे हो रही है और चैनल इन्वॉल्व है तो मेरे ख्याल से चैनल को ब्लेम करना चाहिए कि यार आप लोगों ने ऐसी चीज़ क्यों करवाई।
हम्म। सही है।
और मेरे ख्याल से जब वो परफॉर्मेंस हुई थी तो दानिश भाई ने एंड में जब Neha किया था सॉरी भी बोला सॉरी Neha.
हम्म।
ठीक है वो चीज़ उन्होंने बोली कि ऑब्वियसली अगर एक नई चीज़ है अगर को कुछ ऐसा बुरा लग गया तो उस वक्त सॉरी कर दी।
हाँ।
तो अगर नहीं करते तो मैं कहता क्या चलो यार मजाक उड़ाए कुछ
अच्छा, उसमें एक बात ये बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि दानिश भाई ने तो सॉरी कर दिया जिस इसके हवाले से उन्होंने एक्टिंग की। मैं चीज़ ये देख रहा था कि इन्होंने अपने कमेंट में लिखा है कि आप उमर को उन्होंने मुखातिब कर कहा कि आप में थोड़ी सी ज़रूरत या मर्दानगी होती तो आप उसी वक्त बोलते शो के दौरान कि भाई ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन मैंने जब Neha को भी देखा तो Neha भी क्लैपिंग वैपिंग करते हुए इंजॉय कर रही थी।
हम्म।
उस वक्त मुझे उनके चेहरे पे कोई ऐसा एक्सप्रेशन नजर नहीं आया कि भाई ये मेरे बारे में क्या इल्ज़ाम उछाला जा रहा है मुझ पर।
हाँ। यार मुझे तो लग रहा है कि पता नहीं दो अलग अलग चीज़ें हैं दानिश भाई वाली उमर वाली।
हाँ।
तो उमर को क्यों बोलेंगे कि आप बोलते हैं दानिश भाई को? उमर का क्या ताल्लुक भाई?
हम्म, अभी मैं पढ़ता हूँ दानिश भाई वाली भी।
उमर का क्या ताल्लुक? हम्म।
तो seriously disappointed what Danish Maqsood said on national television about me and Umar just for his two minute of fame, telling everyone a lie and targeting me since the first day, even though Uncut is a proof I never said something so pathetic to all the followers and newbies in the industry. Beware of these snakes. Uh, I left the WhatsApp group when I realized how everyone manipulated innocent friendship, only one-sided, and uh, and Umar by his choice said it himself that he will make sure none will say anything to me. How pathetic. सही फ्रेम के भूखे लग रहे हैं सब, एंड दानिश को सोचना चाहिए था कि वो क्या बात कर रहे हैं। So lame, stop targeting girls. ये दानिश भाई के लिए था।
मेरे ख्याल से वो जो उनकी परफॉर्मेंस के अंदर ही जो चीज़ थी जो कि वो उमर वाली वो कर रहे थे Neha उमर वाली वो उनको पता लग गई है।
जी। हाँ।
उमर देखो ज़ैनब तो चली गई ना तो तुम अ, मेरे साथ बात करो ना।
अच्छा, Neha के बारे में थोड़ा सा ये एक कंट्रोवर्शियल है कि और वहाँ बैठ के भी थोड़े ड्रामे क्रिएट करती थी वो एक्स्ट्रा, ठीक है, सभी जानते, कमेंट्स भी आते थे, इवन इनकट पे भी दिखाया जाता था।
उसी वक्त ऐसा बोलना चाहिए था। हम्म।
और दो तीन लोगों ने बोला है कि भाई कैमरे के सामने बोलती थी कि आज हम ये करते हैं ये करते हैं। तो मुझे यहाँ पर थोड़ा सा फील हो रहा है कि यार जब बात गुजर गई है, चलो नेशनल टेलीविज़न वाली बात सही है, आप थोड़ी खफा हैं, लेकिन वही अनकट देख के इस तरह से बवाल मचाना, आई थिंक वो पुरानी बात हो गई अब इसका कोई इतना
वो अनकट वाली पुरानी वो लग रही है। और दूसरा ये कि यार सैटरडे को आया है तमाशा का फिनाले, रिकॉर्ड हो गया था वेडनेसडे को, इनके सामने तो हो गया होगा ना।
हम्म। हम्म। आप क्यों लगाए?
नहीं चलो अब इसलिए लगाया हूँ कि परमिशन नहीं होगी, हाँ वो होगा कि यार आप कुछ कर नहीं सकते, लेकिन आपको तो पता होगा ना, आप चैनल से बात करते हैं कि नहीं यार ये पार्ट काट दो, मैं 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 हर्ट हो रही हूँ, या ये है कि थोड़ा सा हम्म, तो आप तब भी वो कर सकते थे।
हाँ। नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट वाला चक्कर होगा। हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। सही है। गलत हो रहा है मेरे हिसाब से, तो उन्होंने नहीं किया।
अब अब इस चीज़ को वो करना, जो कि मेरे ख्याल से हंसी मजाक में सब हो गया, कोई इसको सीरियसली नहीं ले रहा।
हम्म।
नताशा को कितना मजाक है, नताशा भी बोल सकती थी, लेकिन मेरे ख्याल से जोक लें, और उन्होंने सॉरी भी जब उसी वक्त बोल दिया और ऑन कैमरा और हर चीज़ लाइव बोला है कि भाई सॉरी Neha, तो खैर है जाने दें यार, छोटी सी बात है।
हम्म नहीं लिया। हम्म। हाँ। सही है। बाकी कुछ स्टोरी जो है वो अरूबा की तरफ से भी लगाई गई, जिनमें सब लोगों ने उनको कॉन्ग्रेचुलेट तो किया, लेकिन बहुत सारे लोगों ने उनको जो है वो फिर निशान भी बनाया कि आप गलत बनी है, ये बनी है।
हम्म हम्म।
तो उन्होंने फिर एक बादशाह का जो है वो कोट लगाया था कि एज बादशाह सलामत सेठ, कीबोर्ड वॉरियर्स बनना बहुत आसान है, कमेंट से नहीं जीता कोई, वोट से जीतना है, और पब्लिक ने अरूबा को ज़्यादा वोट देकर ये प्रूव किया है।
भाई अरूबा ने तो नहीं लगाई, तो मेरे ख्याल से किसी फ़ैन, अरूबा ने सिर्फ रीशेयर किया है, ये अरूबा के फैंस में ही आपस में चल रही है, वो कर रहे हैं।
हाँ, रीशेयर किया है। हाँ, तो वो उन्होंने ये चीज़ रीशेयर की है।
लेकिन रीशेयर करने इसका मतलब वो ये ना कि वो सपोर्ट करती हैं, वो कहती हैं सेम, उनका ओपिनियन भी सेम है।
बिल्कुल। बाकी नताशा का जब से वो इवेक्शन हुई थी तब से उनका अभी तक वही एक स्टोरी जो आजकल वो शेयर कर रही हैं काफ़ी कसरत से कि लोग अभी भी उनको कह रहे हैं कि भाई ट्रू विनर आप हैं, आपको विनर बनना चाहिए।
हम्म। हम्म नहीं बिल्कुल, मैं तो कहता हूँ नताशा जो कह रही हैं कि आप लोग अभी भी अगर चाहते हैं तो यार वोट करें, आवाज़ उठाएं कि नताशा को अभी भी वापसी ला सकते हैं हम, कुछ करके ले आएँ, तमाशा सीज़न सीज़न थ्री में ले आएँ,
हम्म। आप कहाँ लाएंगे? अकेले घर में अकेले घूम रही है। हाँ, ये कुछ हो सकती है बात।
उनको बोलें इतना आप करें कि वो बोलें कि सीज़न थ्री में उसको लाओ लाओ, और इस बार आप लोग वोट करते रहेगा कमेंट के साथ, कमेंट से ज़्यादा वोट।
एक और मौका, एक नई ज़िंदगी दो उसको। बिल्कुल सही बात है। और इसी के साथ साथ जो है वो कुछ वायरल ट्रेंड्स भी हुए, जिसमें अरूबा का तो ट्रेंड हो रहा था जब वो हुई थी, लेकिन एक और चीज़ ट्रेंड हुई कि
हम्म। असली विनर जुनैद भी एक था,
एक असली विनर जुनैद और एक भुक्कड़ चोरनी जो है वो ट्रेंड कर गया था।
मुक्का चोर नहीं था। हम्म।
और एक मोमेंट में ऐसा आ गया था कि भुक्कड़ चोरनी के चार हज़ार कुछ ट्वीट्स आ चुके थे और अरूबा के सिर्फ दो हज़ार थे।
हम्म।
तो ये भी काफ़ी लोगों में गम गुस्सा था।
वही ना, कमेंट ज़्यादा कहते हैं नताशा वाले
हाँ, अभी समझ में आ रहा है कि भाई आप नताशा अगर हारी है या उमर अगर हारा है, जुनैद अगर हारा है, तो आपने कीबोर्ड पे ज़्यादा अपनी उंगलियां चलाई है ना कि वोट्स पे।
यार, कुछ कह नहीं सकते, लोग कह रहे हैं हमने किया है वोट,
हाँ, कुछ लोग कह रहे हैं हमने हज़ार हज़ार, मेरे ख़ानदान में छः हज़ार लोग हैं, मैंने छः हज़ार लोगों से करवाया।
पता नहीं, लेकिन ये लूप होल जो लोग बता रहे हैं इसका मतलब लूप होल तो है।
ये कौन सा ख़ानदान है? वहाँ कैश रिमूव करके आप जो है वो फिर से उसको कर रहे हो तो वो रीएक्टिवेट हो रहा है, पता नहीं बहुत सारी टेक्निकल चीज़ें बता रहे हैं, लेकिन गुजर गया, हो गया।
हम्म हम्म हम्म। तो ये है, बिल्कुल
अब तो भाई विनर बन गई, उसके हाथ में चेक भी आ गया, तो अब बोलने से कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन तमाशा अभी जारी है, ये ज़रा इंटरेस्टिंग है, बातें चल रही है, पार्टी सक्सेस पार्टी चल रही थी, पार्टी में सारे गए थे, आजकल सब इंस्टा लाइव पे आ रहे हैं और जुनेद और मेरे ख्याल से अरूबा लाइव आए थे।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
जैनब काफ़ी ज़्यादा घुल मिल गई है उनके साथ, वो बड़ी घूम फिर रही होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो लाइव सेशन सबके चल रहे हैं। ए आर वाई पे जो है वो निदा यासिर ने भी उनको बुला लिया सबको विनर्स को।
वो तो ऑब्वियस है।
वो तो बनता ही था ऑब्वियस था मतलब वो तो समझ लें लिस्ट में प्रायोरिटी में था कि आफ्टर तमाशा निदा का शो होना है, वहाँ तमाशा होना है।
हम्म।
तो ये अभी आजकल सारे स्पॉटलाइट में चल रहे हैं और ये हमारा आज का स्पॉटलाइट का एपिसोड था।
Spot Life का।
ये हमारा आज का स्पॉट लाइफ का एपिसोड था। शाहरुख, इसमें कुछ ऐड करना है तमाशा?
नहीं बस तमाशा एंड हो गया ख़त्म हो गया अब अगले साल।
हाँ अच्छी यादें जुड़ी हुई थी अच्छा एक एक्सपीरियंस था।
हाँ लोग बड़ा हर्ट हैं लेकिन ये कि कुछ कह रहे हैं हम नहीं देखेंगे कुछ कह रहे हैं कि हमने देखा ही नहीं कुछ कह रहे हैं कि हम देखेंगे कुछ कह रहे हैं कि
हम्म हम्म। मिला जुला सा रुझान है।
मिक्स है।
मिक्स है।
लेकिन ये कि सीज़न थ्री आएगा हम तो देखेंगे।
हम्म हम्म
एंटरटेनिंग शो है गेम्स हैं फन है देखेंगे।
हम्म।
अब वो अलग चीज़ है कि यार वो अनफेयर फेयर वाला डिसीज़न वो देखते हैं अगले साल क्या होता है।
सही है।
अगले साल भी ये लूप होल रहता है और लोग वोट करते हैं वो मिलते हैं नहीं मिलते हैं तो खैर देखते हैं क्या होता है।
हम्म। तो ख़वातीन हज़रात, ये था हमारा आज का एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। tamasha gahr की हमारी समझ लें कि आज प्लेलिस्ट की लास्ट वीडियो है। अगर कोई तमाशा फिर से उभर के आता है तो ज़रूर आपके लिए वीडियो लाएंगे, लेकिन इसको हमारी आज लास्ट वीडियो समझें तमाशा के हिसाब से। तो ये था हमारा आज का एपिसोड। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। पेज को लाइक करें, हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।